हेलो गाइज, वेलकम टो विपिन क्रेजी गाडन इन्फोर्मेटिव ब्लोगर फ्रेंड्स जो आज ये पोदा आप देख पा रहे हैं इसको हाइब्रेड हिविकस कहते हैं आज की वीडियो रहेगी की हाइब्रेड हिविकस के पोदे पर मैक्सिकम फिलावर हम कैसे प्राथ कर सकते हैं गाइज, ये बहुत हार्ड़ी प्लांट होता है मैंने लास्ट इयर इसको जुलाई में अपने फ्रेंड के गाडन से लेके आ था और मैं इसको रूट के साथ निकाल के लेके आया था काफी बड़ा ये प्लांट था और ये मेरी गाड़ी में लगबग आठ गंटे विदाउट मिट्टी के पड़ा रहा था बाद में मैंने इसको घर पे आकर रिपोर्ट किया इसमें बहुत इसमें बहुत सारी बरांच थी कि हमें कौन सा फर्टिलाइजर इस पोड़े को देना चाहिए ताकि इसके उपर मैक्सिम फ्लावर आ सके गाइज पोटिंग मिक्स इसकी त्यार करनी है जो बिल्कुल वैल ड्रेन हो जिसमें पानी जमाना हो क्योंकि यह पानी जमा हो जाता है इसके पोड में तो यह पत्ते अ हम सबसे पहले एक ठ्रेय ले लेंगे और बैद दोसे तीन मुठी वर्मी कम पोस्ट दाल देंगे उसके बाद उसमें एक मुठी बोन मील देंगे उसके बाद एक चम्मच first पूरस मिला देंगे साथ से आड़ दाने सी विड के और 7-8 डाने DAP के उसमें मिला देंगे इन सभी fertilizer को हम अच्छी तरह हैंड से mix कर लेंगे और mix करने के बाद इन सभी fertilizer को हम जो अपना हमारा 12 इंच का port है यह भीकस plant का उसके अंदर में डाल देंगे इस mix fertilizer को port में डालते वक्त इस बात का दान रखे कि जो इसका stem है उसके आसपास मत डाले आप उसके चारों तरफ में इसको इवेंटली spread कर दे और spread करने के बाद जो हमने मिट्टी पहले निकाली थी निरागड़ाई करके उस मिट्टी के सको वापस इसी port के अंदर डाल दे और friends मिट्टी डालने के बाद हमें इस प्लांट की थ्रोली वाटर देना है इसको और वाटर इसाब से देना है ताकि जो इसके नीचे होल होते हैं पोर्ट में वहाँ से इसका वाटर बाहर निकल जाए friends आप इस बात के धान हमेशा रखे आप जब भी किसी भी प्लांट को फर्टिलाजर देते हैं तो वाटरिंग उसके बाद मस्ट है यदि वाटरिंग नहीं करेंगे तो पोदा गर्मी का सिकार हो जाएगा friends अभी इस प्लांट के ओपर small small बड्स आई हुए यही राइट टाइम है इसको mix fertilizer देने का अभी हम एक हपते बाद देखते हैं इसका result कैसा आता है friends एक हपते बाद इस पोदे की जो बड्स है उनका size बढ़ने लगा है और यह पोदा कुछ दिनों बाद इसके जो flowers है यह fully open हो जाएंगे इसका मतलब है हमने जो इसको mix fertilizer दिया है उस mix fertilizer ने अपना काम करना शुरू कर दिया है friends यह 15 दिन बाद का result है और इसके flowers fully तरह open हो गए हैं और इसके flowers देखने हैं बड़े सुन्दर लगते हैं इसका size भी देखे काफी बड़ा size है ऐसे लगता है जैसे दो तिन flower एक साथ खिले हुए हैं और इनकी जो birds पर आप कट देख रहे हैं यहां पर सुबह के time पर चिडिया आती है और मैंने इस पोदे को दिवार के उपर रखा था तो वो इसकी जो birds होती है उनको खा जाती है इसलिए मुझे इस पोदे को निचे shift करना पड़ा उन्होंने काफी सारी इसकी birds खा ली है friends यह हिविका से गर्मियू में ही flowering करता है यह लगबग मार्श से लेके जून जुलाई तक flowering करता है जब तक मान सुन आता है उसके बाद यह flowering नहीं करता है friends यह वाटरिंग के बाद करें तो इस पोदे को डेली वाटरिंग चाहिए होती है लेकिन वाटर उतना ही देना है ताकि इसकी मिट्टी एक दिन के बाद dry होने लग जाए क्योंकि ज़्यादा मिट्टी पानी देने से क्या होगा कि इसकी पत्या जंडे लगेगी और इसके पर जो फ्लावर है उनका साइज भी कम हो जाएगा साथ में आप एवरी मन्त इस फर्टिलाजर को आप एक बार दे सकते हैं इस पोदे में जब तक यह फ्लावरिंग करते रहता है जब यह डॉर्मेंसी में चला जाता है उस टैम पे आप इसको को भी फर्टिलाजर मत दीज गाइज हिबिकस के पोदे उपर सबसे ज़्यादा वाइट मिली बग का अटेक होता है और वाइट मिली बग जब इस पर अटेक कर जाती है तो इस पोदे को बहुत नुक्सान पहुचाती है इसके लिए आपको नीम ओयल स्प्रे का इस पर एवरी वीक में आपको आते हैं और कैसे यूज करते हैं इसका लिंक मैं आई बटन में दे दूंगा तो आप वहाँ से चेक कर सकते हैं फ्रेंड्स आपको एक बात का और धान देना है जो भी इसका फ्लावर स्पैंट हो जाता है उस फ्लावर को आप तोड़ करके अलग कर दीजे अदर्वाइज क विकस के पोदे से रिलेटर या किसी और पोदे से रिलेटर आपके मन में कोई डाउट है तो कमेंट सेक्षन में आप पूछ सकते हैं और यदि आपको वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करें सेर करें और यदि हमारे चैनल पर नहीं है तो इस चैनल को सब् जरूर कर दे और फ्रेंड्स बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि जो में वीडियो आगे बनाऊ उसका नोटिफिक्शन आपको मिल सके तो आगे मिलते हैं इसी तरह की वीडियो में जब तक के लिए बाइबाई टेक केर